अभी तक मैंने जितनी बातें आपको समझाई एनर्जी इस्तेमाल करने के लिए, एक्टिव और पैसिव दोनों में, या फ्लैट प्लेट कन्वर्टर ले लें या पैसिव एलिमेंट्स कंस्ट्रक्शन के अंदर ले लें, तो सारा का सारा इस्तेमाल सिर्फ डायरेक्ट सोलर एनर्जी को हुआ था। ठीक है, इसका हमने उससे कुछ ज़्यादा ज़्यादा गर्मी ली थी, हीट ट्रांसफ़र हुई थी, उसके अलावा हमने कुछ नहीं किया। हमें बहुत सारी ज़रूरत जगहों में ज़रूरत होती है इलेक्ट्रिसिटी की। अब इलेक्ट्रिक बिजली बनाना है, है ना, बिजली बनाने के लिए ज़रूरी है कि टरबाइन चलाना पड़ेंगे, है ना, या टरबाइन चलाना पड़ेंगे या फोटोवोल्टेइक सोलर सेल बनाने पड़ेंगे। तो पहले हम ये देखेंगे कि सूरज की शुआओं से टरबाइन कैसे चलेंगे और फिर उसके बाद देखेंगे सूरज सूरज की शुआओं से सोलर सेल से इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट होगी। तो टरबाइन का तो आपको फ़लसफ़ा पता ही है ना, एक मरतबा किसी ऐसी गर्मी इतनी हो कि उससे स्टीम बने, स्टीम अगर बन गई तो फिर वो स्टीम एनर्जी से टरबाइन टर्न होना शुरू हो जाते हैं, फिर जनरेटर से इलेक्ट्रिसिटी बन जाती है। तो वो कहानी तो आपको बहुत अच्छी तरीके से अब तक याद हो, हो गई होगी कि मैंने काफ़ी सारे मॉड्यूल में इनका इसका तज़किरा किया था। तो स्टीम तक के कैसे पहुँचे सूरज की गर्मी से, तो ये Solar Thermal Electric Power की जो बात हो रही है ना, तो इसका मतलब है कि सूरज कुछ शुआओं को लेके उसको फिर कन्वर्ट करें हीट के अंदर, फिर वो हीट से उसको स्टीम बनाएं, फिर स्टीम से फिर टरबाइन चलाएं, वो वो काम कैसे होगा। तो उसके लिए थोड़ा सा ज़रूरत पड़ेगी समझने की कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो विजिबल लाइट है उसको फिर फोकस कैसे कर सकते हैं। सूरज सूरज की एनर्जी में एक बड़ी ख़राबी कह लें या कैरेक्टरिस्टिक ये है कि वो बहुत डिफ्यूज्ड एनर्जी होती है, वो बहुत ही हर जगह, जैसे मैंने कहा था two calories per centimetre square या half a calorie per centimetre square, तो वो इतनी ज़्यादा एनर्जी नहीं होती, उसको फिर कॉन्सेंट्रेट करना पड़ता है। उसको कॉन्सेंट्रेट कैसे करते हैं? अब आपको आपको पता है मैग्नीफाइंग ग्लास में ले लेके आपने कागज़ तो जलाया होगा यकीनन बचपन में, या किसी के जिस्म में थोड़ा सा चुरका तो लगाया होगा, तो वो करना पड़ता है। तो उसके लिए मैग्नीफाइंग ग्लास में कैसे होती है वो फोकस, वो ती, तीसरी चौथी जमात वाली साइंस है जिसका मैं थोड़ा सा रिवीजन यहाँ आपको दे दूँ ताकि फिर आपकी समझ में आ जाए कि ये इसको सूरज की गर्मी से इलेक्ट्रिसिटी कैसे बना सकते हैं। तो ये जो ये डिफ्यूज्ड है ना, इसको कॉन्सेंट्रेट करने के लिए हमें एक लेंस या मिरर की ज़रूरत होती है, या लेंस हो या मिरर हो, दोनों में से कोई एक चीज़ है, दोनों एक ही एक ही का, का, तरह का काम करते हैं। वो अभी आपकी समझ में आ जाएगा जब आप जब देखेंगे। तो ये इंडेक्स ऑफ रिफ्रैक्शन या प्रॉपर्टी ऑफ रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन, दो चीज़ों को अगर मिला लेना, रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन, तो ये या तो आप उससे वो अदसा बना लें, लेंस बना लें, या फिर शीशा बना लें, मिरर बना लें, दोनों दोनों बन सकते हैं।
तो ये है कि ये जैसे देख रहे हैं ना आप, ये लेफ्ट से आ रही है सूरज की शुआएँ और फिर टर्न हो रही हैं एक फोकल पॉइंट तक के। वो टर्न क्यों होती हैं, क्या वजह है टर्न होने की? उसकी वजह ये है रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन का मतलब है कि जो लाइट की स्पीड होती है, जो एक लाख छियासी हज़ार मील फी घंटे की जो स्पीड बताई ना, वो किसी एक मीडियम में होती है, हवा में या वैक्यूम में, ठीक है ना। उसका अगर मीडियम चेंज हो गया, वो अगर हवा से ग्लास में चली गई तो उसकी स्पीड बदल जाती है। जैसी हवा से ग्लास में चली गई, जैसे आपको लेफ्ट बॉटम लेफ्ट जो आप देख रहे हैं ना, तो उसकी फिर ट्रेजेक्टरी थोड़ी सी तेज चेंज हो जाती है। जब मैं छोटी क्लास में था तो हमारे जो उस्ताद था वो हमें समझाया करता था, तो यूँ समझें कि एक एक सिपाहियों की एक वो वो जा रही है रो, वो लेफ्ट राइट करते हुए जा रहे हैं, अब एकदम से बीच में कीचड़ आ गई है ना, तो जो लोग कीचड़ में से गुजरे हैं, सब जगह कीचड़ नहीं है, कुछ जगह कीचड़ है, जो एक लेफ्ट साइड पे जो कीचड़ है उसमें से जो चल रहे हैं ना, उनकी स्पीड थोड़ी सी छोटी हो गई। तो पहले तो ऐसे जा रहे थे, अब ये वाले जो लोग हैं ना, इनकी स्पीड थोड़ी सी कम हो गई, तो पूरी की पूरी जो लाइन है जो टेढ़ी हो गई। यानी पहले तो ऐसे जा रहे थे, फिर ऐसे जाना शुरू हो गया उन्होंने। तो वो आ, ये ये बिल्कुल लाइट में भी यही होता है कि जब एयर से जब ग्लास में आती है ना, तो फिर उसकी स्पीड चेंज हो जाती है, तो इसकी वजह से उसके डायरेक्शन जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है। उसकी बहुत सारी फिर मज़ेदार चीज़ें, अब ये देखें जो ऊपर वाला जो अम्ब्रेला पानी में लगा हुआ है, उसकी स्टिक देखें, वो ऐसा लग रहा है जैसे बीच में से टूटी हुई है। वो टूटी हुई तो नहीं है, लेकिन चूंकि लाइट की स्पीड चेंज हो रही है हवा में या पानी में, तो इस वजह से ऐसा लगता है जैसे वो मुड़ी हुई है। और भी बहुत सारी चीज़ें कि जैसे अब आप मछली को देखेंगे तो मछली पानी में ऐसे नज़र आती है जैसे वो करीब है, वो उतनी करीब नहीं होती जितनी नज़र आती है। वो बहुत ज़्यादा वो बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन जितने नज़र आती है उससे दूर होती है थोड़ी सी। और मछली को उल्टा नज़र आता है, वो आपको देखेगी, वो कहेगी वो तो बहुत दूर है, अभी तो मैं करीब जा सकती हूँ और खाने के, तो वो उसको फिर गलती हो जाती है, फिर वो पकड़ी जाती है। तो वो वो चीज़ें होती हैं इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें। और जो शराब जो होता है वो भी इसी की कहानी है। जो जो डेजर्ट में जाते हैं तो लगता है पानी बड़ा है, वहाँ पहुँचे तो कुछ भी नहीं है, वो भी सब रिफ्रैक्शन की वजह से, थर्मल हीट और रिफ्रैक्शन दोनों की वजह से, क्योंकि हर जगह एयर की डेंसिटी मुख्तलिफ होती है ना, तो वो जो लाइट चलती है वो उल्टी सीधी होती रहती है, तो इसे ऐसे लगता है जैसे वहाँ पे कोई वेव्स वगैरह चल रही हैं, तो फिर लोग धोखा खा जाते हैं उससे। तो ये एक बड़ी बात है, इस वजह से वो चेंज होती है। जो आपने ये इसमें देखा था ना, ये रिफ्रैक्शन की वजह से उसकी वो जो थी लोकेशन और ट्रेजेक्टरी जो पैथ थी वो चेंज हो जाती है और फिर एक जगह फोकस हो जाती है। और दूसरी चीज़ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन में भी जिस एंगल से आई उस एंगल से गई, ये लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ये angle of incidence equal to angle of refraction. तो ये दोनों चीज़ें law of refraction and law of reflection, इन दोनों को मिला लें तो आपका सारा फोकस का मसला ख़त्म हो गया। फिर बड़ी सारी चीज़ें उसको आप देखें, पहले आपने वो देखा था मैग्नीफाइंग ग्लास या लेंस जिससे फोकस हो रही थी, अब उसी किस्म का वो है, ये है मिरर, कर्व मिरर है, फोकसिंग मिरर है। इससे जो जितनी भी शुआएँ आ रही हैं वो सारे फोकल पॉइंट पे फोकस हो रही हैं। ये कई चीज़ें ऐसी हैं जो बाज़ार में मिलती हैं वहाँ पे कि आप उससे आप अंडा बना लें, वो पूरा बाहर वो रख दें, ऐसा फोकसिंग मिरर होता है, उसके फोकल पॉइंट पे पानी गर्म हो जाता है, अंडा बन जाता है। कुछ भी चीज़ें ऐसी जहाँ पे ज़्यादातर एनर्जी होती है वहाँ पे। तो ये इन चीज़ों को काम में ला के फिर ऐसी चीज़ें बनती हैं। जैसे मैंने आपको बताया था ना अभी लेफ़्ट साइड वाला जो केस है वो बिल्कुल वही है, अंडा बनाने वाली जगह, उसको ऊपर टंगाना पड़ता है फोकल पॉइंट के ऊपर, वो फिर बन जाता है या पानी गर्म हो जाता है। बीच वाला बीच वाला जो है वो रेडियो टेलीस्कोप है, रेडियो वेव आपको पता है वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, वो इसी तरह से ऊपर से आ रही है, कहाँ से आ रही है इसका नहीं पता, वो सिर्फ हम सुन रहे हैं। अब ये ऐसे दुनिया में बहुत सारे ऐसे रेडियो टेलीस्कोप हैं जो लगे हुए हैं, वो जो सिर्फ सुनते रहते हैं कि ऊपर से कोई आवाज़ आएगी। वो अल्लाह मियाँ की आवाज़ को नहीं सुन रहे हैं, वो एलियंस आवाज़ को सुन रहे हैं। और वो गुज़िश्ता सत्तर अस्सी साल से बल्कि ज़्यादा ही आवाज़ को सुन रहे हैं, अभी तक के कोई आवाज़ नहीं आई है। इसका ये मतलब नहीं कि कोई है नहीं, लेकिन अभी आवाज़ कोई नहीं आई है। लेकिन मकसद ये है यहाँ पे बताना कि वो जो रेडियो वेव्स आ रही हैं ऊपर से, उसको फिर फोकस, वो एक ऊपर जो पॉइंट लगा हुआ है उस पर फोकस हुआ हुआ है और वो सुनते रहते हैं कि कोई आवाज़ आई कि नहीं आई। और बहुत सारे कंप्यूटर हैं वो जो हमेशा रिकॉर्ड करते रहते हैं। फिर राइट साइड पे आपने देखा टीवी का एंटीना, वो भी यही है कि टीवी की जो वेव्स आ रही हैं या माइक्रोवेव या रेडियो वेव जो भी, जैसी उसको एक जगह फोकस करके फिर आप टीवी पे अपने जाके देख लें। तो ये सारी चीज़ें अब उसको काम में लाते हुए फिर ऐसी चीज़ बनती है। ये अब सिर्फ लाइट को फोकस करेंगे एक पॉइंट के ऊपर। अब ऊपर वाले देख लें, जैसे कर्व्ड मिरर है, अब वो बीच में से एक ऐसी ट्यूब जा रही है जिसमें से या पानी या कोई और सॉल्ट, उसका टेम्परेचर वही काफ़ी आगे तक के 1050 डिग्रीज फ़ारेनहाइट, 1050 डिग्रीज फ़ारेनहाइट, यकीनन पानी के उबलने से तो बहुत आगे की बात है। अब तो हम बहुत अच्छे अच्छे सॉल्ट्स की बात कर रहे हैं। उतने टेम्परेचर पे यहाँ से जाएगा, वो मेल्ट होगा, वो मेल्ट की जितनी भी एनर्जी है, हीटिंग की जितनी भी एनर्जी है, वो लेके जाएगा एक जगह जहाँ वो जमा करेगा, उससे पानी बॉयल होगा, स्टीम बनेगी बॉयलर के अंदर, प्रेशराइज स्टीम, उससे फिर टरबाइन चलेंगे, उससे फिर जनरेटर चलेगा, उससे फिर आपको इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी। ये सारी जो रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन के लॉ में लाके कर्व मिरर की बात करके, वो नीचे देखें कितना पूरा फार्म लगा हुआ है। ये एक पावर प्लांट मोहावे डेजर्ट जो अमेरिका में लगा है, 355 मेगावाट्स, इतना बड़ा नहीं है लेकिन फिर भी अच्छा भला साइज़ का है और बिल्कुल एक मरतबा लगा लें तो बस चलता रहेगा, कोई मसला ही नहीं होगा। तो इस किस्म की चीज़ें बहुत आसानी से बनाई जा सकती हैं ताकि वो सूरज की जितनी भी एनर्जी है उसको कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिसिटी में लें। एक मरतबा इलेक्ट्रिसिटी में आ गई तो उससे आप टीवी चला लें, उससे आप अपना सेल फ़ोन चार्ज कर लें या उससे गाड़ी चला लें, जो मर्ज़ी आप उसको कर लें। तो सूरज की शुआओं से डायरेक्ट डायरेक्ट तो नहीं बल्कि इनडायरेक्टली आपने इलेक्ट्रिसिटी बना ली।